Hey guys, welcome back channel my educational point. दोस्तों आज की video हम लोग कवर करेंगे यूजीसी गाइडलाइन के बारे में। जैसे कहने का था इस video में आप लोग को बताऊंगा टॉपिक बाय टॉपिक। जैसे कहने का था नंबर वन बताऊंगा यूजीसी न्यू गाइडलाइन क्या आई है, number two UGC new guideline के तहत में exam आपकी कब होगी, नंबर थ्री यूजीसी गाइडलाइन के तहत में कौन कौन से न्यू अपडेट आए हैं, और नंबर फोर जो न्यू सेशन वाले हैं वो कहाँ जाएंगे आप, और नंबर फाइव दोस्तों बताऊंगा इस video के अंदर में कि जो आप जो पार्ट थ्री वाले हैं उनका क्या होगा। तो फ्रेंड्स मेरा नाम अशोक कुमार झा, आप लोग जानते ही मुझे, तो आइए शुरुआत करते हैं यूजीसी गाइडलाइन के बारे में। दोस्तों वैसे तो ये देखो ये इतनी आप देख रहे हैं, लेकिन फ्रेंड्स जो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है आपके लिए इंपॉर्टेंट है वही बताऊंगा। देखिए शुरुआत करते हैं इंपॉर्टेंट बातों से। तो फ्रेंड्स इसमें सबसे बड़ी अपडेट यहाँ पर ये आई है यूजीसी गाइडलाइन के तहत में कि यहाँ पर केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल है, उन्होंने कहा है कि एक जुलाई से परीक्षा कराने को निर्देश है। मतलब कहने का था यहाँ पे एक एक यूजीसी गाइडलाइन के तहत में एक बड़ी अपडेट यहाँ पर ये निकल के आती है कि आप लोग की जो फ्रेंड्स exam होगी वो एक जुलाई से स्टार्ट हो सकती है। यहाँ पर ये निर्देश दे दिया गया है, जून में नहीं होगी फ्रेंड्स, क्योंकि जून में फ्रेंड्स एडमिशन टाइम होती है, उसको बोलते हैं शून्य टाइम, ठीक है, जिसमें एडमिशन टाइम होती है उसमें exam नहीं होगी। एक जुलाई से आप लोग की exam हो सकती है। फ्रेंड्स अब चलते हैं यहाँ पर नेक्स्ट बड़ी अपडेट के तहत में। फ्रेंड्स यूजीसी गाइडलाइन के तहत में यहाँ दूसरी बड़ी अपडेट यहाँ पर ये आई है कि जो भी चाहते हैं University, जो ऑनलाइन चाहते हैं परीक्षा करवाना, ऑनलाइन परीक्षा समझते हैं फ्रेंड्स, वो करा सकती है। दूसरे और तीसरे साल के छात्रों का सत्र एक अगस्त से शुरू होगा। यूजी और पीजी कोर्स के एडमिशन अगस्त महीने में पूरे करते हुए एक सितंबर से फ्रेशर स्टूडेंट की क्लास शुरू करनी है। अब फ्रेंड्स यूजीसी गाइडलाइन के तहत में ये भी बड़ी अपडेट आई है कि जो चाहते हैं यूजीसी गाइडलाइन के तहत में आपको ऑनलाइन exam लेना, वो ले ही सकते हैं। साथ में third second and third semester वाले जो स्टूडेंट होंगे उनका अगस्त सितंबर अगस्त सितंबर से उनकी क्लास भी स्टार्ट हो जाएगी। तो ये भी एक बड़ी अपडेट निकल के आई है फ्रेंड्स। और मैं बता दूं कि नेक्स्ट video में बताऊंगा कि अगर आप लोग की जो ऑनलाइन exam होती है फ्रेंड्स, अगर यूजीसी गाइडलाइन के तहत में अगर फ्रेंड्स आप लोग University ऑनलाइन exam लेती है तो फिर कैसे लेगी, क्या होगी न्यू सेशन, आखिर ये लिखने वाली इतनी बड़ी बड़ी चीज़ें होती है उससे ऑब्जेक्टिव प्रश्न में कैसे चीज़ें, फिर कैसे क्वेश्चन आप लोग के सामने में आएंगे, तो वो मैं अगले video में बताऊंगा। चलता हूं दोस्तों यूजीसी गाइडलाइन के तहत में थर्ड क्वेश्चन के तहत में। अब फ्रेंड्स यहाँ देखिए एक बड़ी अपडेट यहाँ पर ये निकल के आई है कि यूजीसी गाइडलाइन के तहत में 2020 से 21 के एक एकेडमिक कैलेंडर के अनुसार में मौजूदा सत्र की कक्षाएं ऑनलाइन चलेगी 31 मई तक। असाइनमेंट प्रैक्टिकल होगी 1 जून से लेकर 15 जून तक। गर्मी की छुट्टी होगी 16 जून से लेकर 30 जून तक। टर्मिनल सेमेस्टर वार्षिक परीक्षा होगी 1 जुलाई से 15 जुलाई तक। इंटरमीडिएट सेमेस्टर वार्षिक परीक्षा होगी 16 जुलाई से लेकर 31 जुलाई तक। वहीं फ्रेंड्स आपकी जो मूल्यांकन होगी रिजल्ट वाली वो 31 जुलाई को होगी। मूल्यांकन और रिजल्ट 14 अगस्त तक होगी। नए सत्र के एडमिशन 1 अगस्त से लेकर 31 अगस्त तक होंगे और दूसरे एवं तीसरे साल का जो सत्र होगा वो 1 अगस्त से शुरू हो जाएगा। फ्रेशर बैच का पहला साल सेमेस्टर 1 सितंबर से शुरू होगा। परीक्षाएं 1 जनवरी 2021 से उन लोग की चलेगी जो फ्रेशर वाले हैं, और सब सेमेस्टर जो चलेगी दूसरा चौथा और पीजी वालों के लिए वो 27 जनवरी से चलेगा।
उसके बाद दोस्तों जो है वो कक्षा जो समाप्त होगी वो 25 मई से समाप्त होगी, परीक्षाएं 26 मई से 25 जून 2021 तक चलेगी, वो अगले साल का बता रहा है। फिर अगले साल गर्मी छुट्टी ऐसे ऐसे होगी। तो दोस्तों ये जो जारी की गई दिशा निर्देश ये ऐसे ऐसे जारी की गई है। इसमें फ्रेंड्स ये कहा गया है कि जो इस साल जो वाले हैं, जो 2019 में एडमिशन लिए हैं, उनके लिए यहाँ पर ये है कि उनकी अगर exam होनी होगी फ्रेंड्स तो गर्मी की छुट्टी के बाद सोलह जून से लेकर तीस जून के बाद जो चलेगी, एक जुलाई से लेकर पाँच जुलाई के बीच में, या फिर सोलह जुलाई से लेकर इकतीस जुलाई के बीच में उनकी जो exam होनी होगी तो इसी बीच में होगी। जिनका टर्मिनल बाई होगा, जैसे कि सेमेस्टर बाय सेमेस्टर होगा, उनका जुलाई में ये तारीख को, और जो जिनका होगा वार्षिक परीक्षा है, जो, जो बी ए बी एस सी ऐसे होते हैं, उनका ये तारीख को यहाँ पर हो सकता है। ये बड़ी अपडेट यहाँ पर यूजीसी गाइडलाइन के तहत में दी गई है। अब फ्रेंड्स आपके मन में डाउट होगा कि सर बताइए कि सर जो Bihar में जितने भी University अवेलेबल है, पटना, patliputra, क्या इस गाइडलाइन को जारी रखेगी? तो फ्रेंड्स पहली बात कि ये गाइडलाइन यूजीसी आपको रमेश पोखरियाल जो हमारे केंद्रीय मंत्री, मंत्री, मतलब मंत्री है, उन्होंने जारी किया है। यह मतलब सही सी बात है, सही सही इसका मतलब ये हुआ कि ये जो गाइडलाइन है वो पूरे पूरे देश के लिए है, क्योंकि ये केंद्रीय स्तर से जारी किया गया है। हो सकता है patliputra या कोई University इसको लेकर एक बड़ी अपडेट बहुत जल्द नोटिस जारी कर दे। ठीक है, आगे चलते हैं दोस्तों यहाँ पर यूजीसी गाइडलाइन के तहत में अगली अपडेट के तहत में। अब फ्रेंड्स यहाँ पे एक यूजीसी गाइडलाइन के तहत में एक बड़ी अपडेट और सामने हम लोग के साथ निकल के आई है। वो फ्रेंड्स यहाँ देख लीजिए कि अब जो परीक्षा होगी आप लोग के तीन घंटे के स्थान पर अब दो घंटे कर सकते हैं। इसमें कहा फ्रेंड्स अगर ऐसा होता है फ्रेंड्स तो आपकी नंबर ऑफ क्वेश्चन जहाँ पाँच बनाते थे, हो सकता है अब दो घंटा का वहाँ पर आपको तीन ही क्वेश्चन आपको सॉल्व करना होगा, लेकिन बशर्ते आपकी जो मार्क्स होगी वो सौ नंबर की हो, की ही होगी। ठीक है, और आपको हो सकता है ऑनलाइन exam भी जा सके। मैंने आप लोग कहा ना फ्रेंड्स कि ऑनलाइन exam के अगर चाहते हैं video बना, तो मैं आपको कल जो हूँ ऑनलाइन exam कैसे लेगी ऑनर्स पेपर का, तो कैसे लेगी आपको सरकार मतलब कि University, तो उस पर मैं टॉपिक video दोस्तों अगले नेक्स्ट video में बना दूंगा। अब फ्रेंड्स यहाँ पर यूजीसी गाइडलाइन के तहत में अगली अपडेट यहाँ पर ये निकल के आई है फ्रेंड्स कि लिखा गया है, यूजीसी ने कहा है कि बीच के सत्र के छात्रों को पूर्व और मौजूदा सेमेस्टर के आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर उन्हें ग्रेड भी दे दिए जाएंगे। अर्थात दोस्तों हो सके तो फ्रेंड्स यूजीसी गाइडलाइन के तहत में जो ये है आपको बिना exam लिया फिर exam के तहत में काफ़ी कम देर में जो exam लेगा उसको देखकर grade A grade B grade और सी ग्रेड नंबर देख के दे दिया जाएगा। उसमें उतना ऑनर्स पेपर में उतना अंदर से नंबर नहीं दिया जाएगा, ग्रेड बाई ग्रेड हो सकता है नंबर दिया जाएगा। ठीक है, तो ये यूजीसी गाइडलाइन के तहत में ये अगली अपडेट है। वहीं दोस्तों एक और अपडेट यहाँ पर निकल के आई है ये कि जो भी द्वितीय और तृतीय वर्ष के छात्र के लिए है उनका एकेडमिक कैलेंडर एक अगस्त से शुरू हो सकता है, होगा। अगले साल 26 मई से 25 जून के बीच परीक्षाएं भी उनकी हो जाएगी दूसरे और तीसरे वर्ष के लिए। तो यहाँ पर यह भी दोस्तों बताया गया है। तो फ्रेंड्स जो, जो मेरे पास था यहाँ पर जो भी यूजीसी गाइडलाइन के तहत में जो बड़ी बड़ी अपडेट जो आपको काफ़ी ज़्यादा हाईलाइटेड था, मैंने फ्रेंड्स आप लोगों को बता दिया। और फ्रेंड्स पता है आपको इसके लिए जो है यूजीसी गाइडलाइन ने 25 से 30 पेज का अपना पीडीएफ दिया है। मैंने वो पीडीएफ को नहीं पढ़कर जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है मैंने उसी को आपको अलग कर दिया आप लोग के समय दोस्तों बचाने के लिए। तो बस गाइज आज के video में इतना ही था फ्रेंड्स। अगर आपको ये video पसंद आए तो आप मुझे लाइक कर सकते हैं, इस चैनल को, इस video को लाइक कर सकते हैं और साथ साथ शेयर भी कर सकते हैं। एंड दोस्तों मुझे सपोर्ट करने के लिए काफ़ी मेरा छोटा चैनल है मुझे सपोर्ट करने के लिए आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं फ्रेंड्स। अगर आपको मुझसे कुछ मुलाकात या फिर कुछ बातें पूछनी या फिर हर समय आपको ppu के बारे में अपडेट पानी है तो आप दोस्तों प्लीज़ मेरे इंस्टा आईडी पर आ जाइए। इंस्टा आईडी का भी लिंक मैं दे दिया हूँ डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ पर आ सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों टेलीग्राम का भी लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ भी जा सकते हैं गाइज। तो दोस्तों मिलता हूँ नेक्स्ट video में। गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।